दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग Albert Camus की लिखी एक बहुत फेमस नोवेल को डिस्कस करेंगे जिसका नाम है द प्लेग. दोस्तों, ये एक एलेगरी है world war to पर जो नाजी पार्टी और हिटलर का कंट्रोल हो गया था पूरे यूरोप में, फांसीवाद जो बढ़ता जा रहा था उस पर। दोस्तों, बहुत ही इंटरेस्टिंग नोवेल है। पहले मैं आपको इसका हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट बताऊंगा, फिर नोवेल की स्टोरी बताऊंगा, फिर से आपको हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट बताऊंगा, मतलब इसका जो डीप फिलोसॉफिकल आइडिया है वो बताऊंगा। चलिए चलिए शुरू करते हैं आज की हमारी वीडियो। मिलता हूं इस वीडियो के एंड में।
दोस्तों, पहले मैं इस नोवेल को पढ़ाने से पहले आप लोगों से इसका बैकग्राउंड डिस्कस करूंगा। दरअसल साल था 1933 जब अडोल्फ हिटलर और उसकी नाजी पार्टी ने जर्मनी में कंट्रोल जमा लिए थे। सारा कंट्रोल अपने हाथों में ले लिया था। धीरे धीरे हिटलर की पावर इतनी बढ़ गई थी कि 1939 में उसने पोलैंड पर अटैक कर दिया और वर्ल्ड वॉर सेकंड की ऑफिशियल स्टार्टिंग हो गई। इस पर France और ब्रिटेन भी चुप नहीं बैठने वाले थे, वो भी कूद गए वॉर में और आखिर world war to की ऑफिशियल शुरुआत हो गई। लेकिन जर्मनी ने बहुत पावर गेन कर ली थी इस टाइम तक, इसलिए France को 1940 में उसके आगे घुटने टेकने पड़े। फिर उसी साल जून में जर्मन ट्रूप्स ने पेरिस, एक ऐसा खूबसूरत शहर जो France की राजधानी था, उस पर कब्ज़ा कर लिया। चार साल तक वो शहर जर्मनी के कंट्रोल में रहा। आपने इंग्लिश की बुक में एक चैप्टर पढ़ा होगा, The Last Lesson, जिसमें आपको दर्द दिखाई देता है फ्रेंच लोगों का कि किस तरह France में जर्मन लोगों ने काफ़ी कुछ चेंज करने की कोशिश की। तो काफ़ी सारे स्कॉलर्स ये नोवेल जो है प्लेग, जो Albert Camus ने लिखी थी, उसे world war to के दौरान फासिज्म यानी फांसीवाद जो यूरोप में फैलता जा रहा था उससे कंपेयर करते हैं, एक एलेगरी मानते हैं। तो ये एक बैकग्राउंड था जो आपको पता होना चाहिए। वॉर हो या प्लेग, दोनों में एक सिमिलरिटी है कि दोनों में लोगों की जाने जाती है, और एक और सिमिलरिटी है कि लोग परेशान होते हैं, लोगों की डेथ होती है। वॉर हो या प्लेग, दोनों में लोग एक साथ आकर फाइट करते हैं। दोस्तों, एक फिलोसोफर बड़ा फेमस हुआ था यूरोप में उस टाइम पर, फ्रेडरिक नित्शे, जिसकी एग्जिस्टेंशियल फिलोसफी ने तबाही मचा कर रख दी थी। इस ग्रुप के फिलोसोफर्स का, जो कि एग्जिस्टेंशियलिज्म को मानते थे, उनका मानना था कि ये यूनिवर्स में अगर आप मीनिंग तलाशने निकल रहे हो तो बड़ी हंसने वाली बात है, क्योंकि एक फिक्स्ड मॉरलिटी नहीं है और फिक्स्ड मीनिंग नहीं है। कोई एक फिक्स्ड मॉरलिटी नहीं है जो इंसान का मार्गदर्शन करती है। इंसान खुद अपनी मॉरलिटी बनाता है और खुद ही अपने मीनिंग्स बनाता है। अब कमाल की बात ये थी कि Albert Camus इन फिलोसोफर्स की बातों से एग्री करते थे, लेकिन कोई इनके आइडियाज़ को कैसे लेता था, कोई कैसे लेता था। तो हमारे जो राइटर हैं Albert Camus, वो थोड़ा अलग तरीके से लेते थे। मैं उनकी फ़िलासफ़ी भी समझाऊंगा, पहले कहानी डिस्कस करता हूँ। दरअसल 1940 का ही डेकेड चल रहा था और फ्रेंच अल्जीरियाई पोर्ट पर एक पूरा शहर बसा हुआ था, औरान नाम था उस शहर का। उसमें प्लेग फैल गया।
हमें जो कहानी सुना रहा है उसका नाम हमें पता नहीं है। वो अपने पॉइंट ऑफ व्यू से कहानी सुनाता है, जो भी उसने प्लेग के दौरान देखा वो सब बताता है कि प्लेग के दौरान वहाँ पर क्या-क्या हुआ था। एक डॉक्टर बर्नार्ड रिएक्स नाम का डॉक्टर था, उसने शहर में अचानक बहुत सारे चूहे मरते हुए देखे। जल्दी ये पाया गया कि चूहे मरने का सिलसिला थम ही नहीं रहा था। हज़ारों में चूहे अपने बंद इलाकों से, मतलब बिल वगैरह बनाकर रखते हैं, वहाँ से बाहर आकर मर रहे थे। पहले चूहे खुले में आते, फिर मर जाते। अब शहर की जनता ये सब देखकर घबरा गई कि क्या किया जाए। अब सरकार की जिम्मेदारी थी कि सारे चूहों की लाशों को ठिकाने पर लगाया जाए, या तो जला दो या दफना दो, कुछ भी कर दो, लेकिन यहाँ से हटाओ। अब जब चूहों की लाशों को हटा दिया गया, जला दिया गया, तो ज़्यादा समय नहीं हुआ था कि डॉक्टर साहब के गेट कीपर मिस्टर मिशेल को अजीब सा बुखार हो जाता है। अब डॉक्टर का गेट कीपर होने के बावजूद भी डॉक्टर उसे बचा नहीं पाया। अब सेम बुखार एक के बाद एक इंसान को अपनी चपेट में लेता जा रहा था। एक नया मामला सामने आया, फिर एक और नया मामला सामने आया। तो डॉक्टर साहब के एक कलीग थे डॉक्टर कॉस्टेल, वो बोलते हैं कि ये बीमारी बुबनिक प्लेग है। अब ये लोग डॉक्टर थे तो इन्हें ज़्यादा पता था। इन्होंने गवर्नमेंट को तुरंत एक्शन लेने के लिए कहा कि सारी जिम्मेदारी गवर्नमेंट की है, वो संभालेगी इस चीज़ को। गवर्नमेंट के सरकारी अधिकारियों ने हल्के में लिया कि क्या ही हो जाएगा, सब नॉर्मल हो ही जाएगा। अब ऐसा ही होता है, जब कोई नई नई चीज़ आती है तो लोग हल्के में लेते हैं। आखिरकार मरने वालों की तादाद इतनी ज़्यादा बढ़ गई कि सरकार के भी कान खड़े हो गए। उन्होंने ओरान के गेट्स को बंद कर दिया और सिटी बन गई एक प्रिजन, एक बंद प्रिजन, बाकी दुनिया से अलग थलग। अब इनमें से कई लोग ऐसे भी थे शहर में रहने वाले जिनके घर वाले बाहर रहते थे। ऐसे माहौल में इंसान घबरा जाता है, देखता है कि हमारे घर वाले तो बाहर रहते हैं, हमें उससे मिलना है, उनके पास जाना है। तो वो बाहर जाना चाहते हैं, वो बाहर जा नहीं पाते, क्योंकि वो बाहर जाएंगे तो प्लेग बाहर भी फैलेगा, बाहर से कोई अंदर आएगा, तो मतलब एक तरीके से आइसोलेट कर देते हैं सिटी को। सारे शहर में हल्ला मच जाता है, हर इंसान को अपनी सूझती है, सबको अपनी तकलीफ़ बड़ी लगती है। ऐसे में कुछ धार्मिक लोग मौके का फ़ायदा उठा रहे थे। एक पादरी था, फादर पेनेलॉक्स, उसने बोला कि ये प्लेग एक सज़ा है जो ओरान के लोगों को उसके पापों के लिए मिल रही है। ऑफकोर्स वो अपना धर्म फैलाने की कोशिश कर रहा था कि लोगों का जो भगवान पर विश्वास ख़त्म होता जा रहा है उसको वापस से बनाया जाए और अपना धंधा चलाया जाए। अब इन सब में एक विदेशी जर्नलिस्ट भी था, रेमंड रैम्बर्ट, जो ओरान से भागकर पेरिस में अपनी बीवी से मिलने की कोशिश करता है। दरअसल उसकी बीवी रहती है पेरिस में और वो जाकर ओरान से पेरिस जाना चाहता है भागकर, लेकिन भाग नहीं पाता।
और भागने में इसको एक आदमी हेल्प करता है, कॉटर्ड नाम का। उस बंदे ने इसकी मदद करनी चाहिए। ये कॉटर्ड एक अकेला बंदा है जो हाथ खोलकर प्लेग का वेलकम करता है। दोस्तों, ये अकेला बंदा है इस कहानी के अंदर जो अपने दोनों हाथ खोलकर प्लेग का वेलकम करता है। ऐसा क्यों? क्योंकि इस बंदे ने अपने पास में कोई अननोन क्राइम किया था जिसके लिए ये अरेस्ट होने का डर इसको हमेशा सताता रहता है, इसको कोई बीमारी भी है शायद। हालांकि इस बंदे को कोई दोस्ती चाहिए, कोई साथ चाहिए, लेकिन प्लेग को वेलकम ये इसलिए कर रहा था क्योंकि इसे लगता है कि ये प्लेग आने से सिटी में सारे के सारे लोग इसकी तरह अकेले अकेले अपने घरों में बंद हो जाएंगे और कोई इसे अरेस्ट नहीं कर पाएगा। जो अरेस्ट होने का डर इसको लगा रहता था उससे भी ये बचा रहेगा। बंदा स्मगलिंग भी करता है इस प्लेग के दौरान। वहीं डॉक्टर साहब लगातार प्लेग से लड़ने में लगे हुए थे, जिनको पहले पहले इस प्लेग का पता चला। वहीं डॉक्टर साहब को जीन टारो और जोसेफ ग्रैंड नाम के दो बंदे आकर ज्वाइन कर लेते हैं। जीन टारो जो पहले भी प्लेग से लड़ता रहा है और जोसेफ ग्रैंड एक म्यूनसिपल पार्टी के क्लर्क हैं, अस्सी साल के आदमी हैं और एक किताब लिखने के लिए स्ट्रगल कर रहे हैं। ठीक है, जीन टैरो बोलता है, क्या बोलता है कि प्लेग के टाइम एक लीग बनाना सही रहेगा। वो एक लीग बनाता है जिसमें काफ़ी सारे लोग वॉलंटियर बनकर अपनी इच्छा से शामिल होते हैं। पहले पहले जो लोग घबरा गए थे अब अपनी इच्छा से आकर वॉलंटियर बन रहे हैं और सबका साथ दे रहे हैं। वहीं वो जर्नलिस्ट रैम्बर्ट जो भागने का प्लान कर रहा था फिर से अपने भागने के प्लान को एग्जीक्यूट करने की कोशिश करता है, लेकिन जब उसे पता चलता है कि डॉक्टर रियैक्स, जिसको जो इस कहानी का मेन कैरेक्टर है, उसकी बीवी सैनिटोरियम में एक इससे अलग है और बीमार पड़ी है, फिर भी ये आदमी इन सब की सेवा करने में लगा हुआ है। इसकी इंसानियत जागती है और एक ये फैसला करता है कि वहीं रहकर प्लेग से लड़ेगा और लोगों की जानें बचाएगा। पहले पहले तो जनता अपना अपना सोच रही थी, लेकिन कई महीनों तक प्लेग जब ख़त्म नहीं हुआ तो उन्हें लग गया कि ये सामूहिक आपदा है और सबको एक साथ मिलकर लड़ना पड़ेगा, ये किसी एक पर नहीं आई है, सब पर आई है। एक साथ होकर इससे लड़ना पड़ेगा, इसे मिटाना पड़ेगा। अब हर किसी के चेहरे पर एक निराशा छाई हुई थी क्योंकि मरने वालों की तादाद इतनी ज़्यादा थी दोस्तों कि सरकारी अधिकारियों को उनका अंतिम संस्कार करना पड़ रहा था। लोग बस यही सोच रहे थे कि कब ये बीमारी ख़त्म होगी, कब बीमारी ख़त्म होगी। सिटी का मजिस्ट्रेट था एम ऑथॉन, उसका जवान बेटा प्लेग प्लेग की चपेट में आ गया था। बाकी लोग उसे मरते हुए देख रहे थे और ये सब देखते हुए पादरी पेनेरॉक्स जो था ना, जो अपने रिलीजन फैलाने में लगा हुआ था, वो भी बीमार पड़ जाता है। पता नहीं क्या कारण था, उसने जवान मौत अपने आंखों से देख ली, शायद इसलिए वो बीमार पड़ गया क्योंकि उसके अंदर प्लेग के कोई लक्षण नहीं थे। वो लड़का भी मर गया और वो पादरी भी मर गया। वहाँ टैरो और डॉक्टर रियैक्स प्लेग के खिलाफ लड़ने में लगे हुए थे। अचानक न जाने क्या हुआ, लोग एक एक करके ठीक होने लगे और महामारी कम होने लगी।
लेकिन फिर टैरो बीमार पड़ जाता है और लगातार बीमारी से लड़ते लड़ते उसकी भी मौत हो जाती है। लेकिन पूरे शहर में धीरे धीरे लोगों में उम्मीद बनती जाती है, जश्न मनना शुरू हो जाता है कि प्लेग ख़त्म होने लगा, ख़त्म होने लगा। सिर्फ सिर्फ एक कार्टर था जो मैंने आपको बताया था, उसने प्लेग का हाथ खोलकर वेलकम किया था। वो प्लेग के जाने से, प्लेग के ख़त्म होने से परेशान था। जिस दिन शहर के दरवाजे फिर से खुले, वो पागल हो जाता है और शहर की गलियों में यहाँ वहाँ गोलियाँ चलाना शुरू कर देता है। खैर, उसे तो पुलिस पकड़ कर ले जाती है और सबकी लाइफ महामारी के ख़त्म होने के बाद में नॉर्मल हो जाती है। वो ग्रैंड जो बूढ़ा क्लर्क था वो अपनी किताब पर काम शुरू कर देता है। रैम्बर्ट भी अपनी वाइफ को ओरान में लेकर आ जाता है, वो जर्नलिस्ट, और यहाँ पर रहने लगता है। लेकिन डॉक्टर रियैक्स को पता चलता है कि उसकी बीमार पत्नी की मौत हो गई है। शहर में जल्दी सब कुछ पहले जैसा नॉर्मल हो जाता है। वो लोग यानी शहरवासी ऐसा दिखाने की कोशिश करते हैं जैसे कुछ भी बदला नहीं है, कुछ भी आया नहीं था, कुछ भी गया नहीं था, लेकिन अंदर से सब चेंज हो चुके थे। और वो डॉक्टर जिसने सबसे ज़्यादा प्लेग में फ़ाइट की थी, उसने जब ये सब कुछ लोगों को मरते हुए अपनी आंखों से देखा था तो उसने लिखा, क्या लिखा दोस्तों एंड में, कि ये जो प्लेग पर हमारी जीत है ये टेम्प्ररी है, क्योंकि बेल्सियन का कीटाणु, मतलब वो कीटाणु जिससे ये प्लेग फैला था, वो फिर से जाग सकता है और प्लेग वापस फैल सकता है। ठीक वैसे ही जैसे फर्स्ट वर्ल्ड वॉर ख़त्म होने के बाद में एक कीटाणु ज़िंदा था लोगों के दिमाग में, लोगों के दिलों में, जिससे सेकंड वर्ल्ड वॉर को जन्म मिला। और हो सकता है फिर से कोई बड़ी वॉर छिड़ जाए, क्योंकि वो कीटाणु मरता नहीं है। वॉर और प्लेग दो ऐसी चीज़ें होती है जो परमानेंटली ख़त्म नहीं हो सकती दोस्तों। कहानी हमें सिखाती है कि जब तक ज़िंदगी में सब कुछ अच्छा चलता है ना, लोगों में प्यार भी होता है, रिस्पेक्ट भी होती है, लेकिन जैसे ही थोड़ी सिचुएशन ख़राब होती है, लोगों की सच्चाई बाहर आने लगती है। कुछ लोग होते हैं जो मुश्किल समय में जस के टस बने रहते हैं, जैसे डॉक्टर जिसकी बीवी मर रही थी लेकिन फिर भी वो लोगों की सेवा में लगा हुआ था। वहीं कुछ लोग ऐसे होते हैं जो सिचुएशन का फ़ायदा उठाने से पीछे नहीं हटते, जैसे चर्च का वो फादर लोगों का डर देखकर धर्म का प्रचार करने में लगा हुआ था। वहीं कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो पहले मतलबी होते हैं लेकिन बाद में बदल जाते हैं। ऐसे लोगों की तादाद बहुत ज़्यादा होती है, जैसे वो जर्नलिस्ट। कोई भी प्रॉब्लम आती है तो एक एक वक्त ऐसा आता है कि चीज़ें बद से बदतर हो जाती है। आखिर तो सब कुछ ठीक हो ही जाता है। कोई भी बीमारी आती है, कोई भी वॉर छिड़ती है, सब कुछ ठीक हो जाता है। लेकिन ठीक होने के साथ जो लोग जिन्होंने वो सब देखा होता है, सब कुछ झेला होता है, क्या वो वैसे ही रहते हैं पहले जैसे? नहीं, वो बदल जाते हैं। यहाँ कैमू ने ये समझने की कोशिश की और हमें समझाने की कोशिश की है कि इंसान इंडिविजुअली खुश रह सकता है या सबके साथ।
क्या हम सोसाइटी से अलग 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 खुश रह सकते हैं, सबसे अलग थलग रहकर, या फिर ऑन डीपर लेवल हम एक दूसरे से कनेक्टेड हैं? क्या हम अकेले खुश हो सकते हैं? जब दूसरों को पीड़ा और तकलीफ़ में देखते हैं तो क्या हम खुश हो सकते हैं? जैसे जर्मनी ने France पर कब्जा कर लिया। ऑफकोर्स France के ऑफिशियल्स को जब पता लगा कि हिटलर का नाजीवाद बढ़ता जा रहा है तो पहले पहले उन लोगों ने इग्नोर किया इस चीज़ को, लेकिन जब उन्होंने सीरियसली लिया तब तक बहुत देर हो चुकी थी। जर्मनी ने पेरिस शहर पर कब्जा कर लिया था। सारे France वाले अगर अपनी अपनी सोचते, एक बार सोच कर देखो, सारे France वाले अगर अपनी अपनी सोचते तो शायद उन्हें वो सफरिंग्स ना उठानी पड़ती, वो पीड़ा ना झेलनी पड़ती जो उन्होंने झेली। हिटलर के सामने सिर झुका लेते क्या बिगड़ता था, कम से कम जाने तो बच जाती। लेकिन ऐसा करना बड़े शर्म की बात होती है, क्योंकि आज नहीं तो कल हिटलर का प्लेग ख़त्म हो जाएगा। हिटलर का राज हो, हिटलर का नाजीवाद हो या प्लेग, ख़त्म हो ही जाएगा। लेकिन जब सब कुछ ठीक हो जाएगा तब समाज में क्या मुंह लेकर घूमोगे तुम? ये सेक्रीफाइस जो चीज़ होती है ना, ये नेचर का नियम है। हर इंसान इसे करके खुशी पाता है। जैसे माँ बाप अपने बच्चों के लिए करते हैं, माँ अपने बेटे के लिए करती है, बेटियों के लिए करती है, एक जवान अपने देश के लिए करता है, इसको कहते हैं सेक्रीफाइस। जब ज़िंदगी में शांति होती है तो हर कोई बड़ी बड़ी बातें करता है, लेकिन जब मौका आता है सेक्रीफाइस करने का तब पता चलता है कि आप क्या हो। वो एक ऐसा वक्त होता है जो सेंट्स को सिनर बना देता है और सिनर को सेंट्स, साधुओं को पापी और पापियों को साधु। बुरा वक्त हमें अपॉर्चुनिटी देता है ग्रेट बनने की, अपने आप को निखारने की। कैमू कहते हैं कि हम जितने ज़्यादा रैशनल होते जाते हैं उतने ज़्यादा लेस करेजियस होते जाते हैं, कम हिम्मत वाले होते जाते हैं। और मैं उम्मीद करता हूँ इस छोटी सी वीडियो से आपको ये प्लेग नोवेल जो है समझ में आई होगी। दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही।
अब जब आपने ये वीडियो खत्म कर लिया तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको Albert Camus का आइडिया समझ में आया होगा। चलिए आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।